क्योंकि आज हम बनाने जा रहे हैं kashmiri dum aloo, जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं और रॉयल भी। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपने कभी kashmiri dum aloo नहीं ट्राई किया है तो ये रेसिपी आपको ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। और रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज की हमारी सुपर टेस्टी kashmiri dum aloo की रेसिपी को शुरू करते हैं। kashmiri dum aloo बनाने के लिए हम यहाँ पे कश्मीरी मिर्ची ले लेंगे ड्राई वाली। इनका हम बीज निकाल देते हैं क्योंकि हमें इनको भिगो के रखना है। बीज अगर आप नहीं निकालना चाहते हैं तो सब्ज़ी आपकी बहुत स्पाइसी बनेगी। तो आप चाहें तो निकालें या बिना निकाले भी बना सकते हैं। तो मैंने मिर्ची का बीज निकाल दिया है, इनसे कलर बहुत अच्छा आएगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। ये जो बीज है आप यूज़ कर सकते हैं किसी भी सब्ज़ी में डाल के ऊपर से, या फिर आप इसे पिज़्ज़ा में डाल सकते हैं। पिज़्ज़ा में भी स्प्रिंकल कर सकते हैं। आप इन्हें रोस्ट करके रख दें और बाद में यूज़ कर सकते हैं। अब ये जो मिर्ची है इनको हम भिगा के रख देते हैं एकदम गर्म पानी में। तो खौलते हुए पानी में इनको पंद्रह मिनट के लिए भिगा के रख देंगे। एक तरफ हम काजू को भी भिगा देते हैं, तो दस मैंने यहाँ पे काजू ले लिए हैं, इसे भी हम गर्म पानी में भिगा के रख देते हैं। गर्म पानी में अगर आप भिगा के रखेंगे तो ये पंद्रह मिनट में ही रेडी हो जाते हैं। तो इन्हें हम पंद्रह मिनट के लिए रख देते हैं। अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे और इसमें डाल देते हैं ऑयल। सरसों का तेल का ही यूज़ कर रही हूँ मैं इस रेसिपी के लिए। ऑयल डालने के बाद इसे हम अच्छे से गर्म हो जाने देते हैं, क्योंकि सरसों का तेल स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए अच्छे से गर्म होने दें। मैंने यहाँ पे ये उबले हुए आलू ले लिए हैं। आलू को मैंने प्रॉपर नहीं उबाला है, सेमी उबाला है, यानी थोड़ा सा उबाला है, ज़्यादा नहीं उबाला है। तो लगभग मैंने आलू को सेवेंटी परसेंट ही उबाला है। इसमें बहुत ज़्यादा आपको आलू को नहीं उबालना है। आलू को आप डाल दें ऑयल में और इन्हें फ्राई हो जाने दें। आलू को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है इस रेसिपी के लिए। हल्का सा फ्राई ना करें, प्रॉपर फ्राई करना है इसको। तो इसलिए आप तेल ज़्यादा डालें ताकि आप इन्हें अच्छे से फ्राई कर सकें। आलू आपको बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है, इस तरीके का मीडियम या फिर छोटा वाला आलू भी यूज़ कर सकते हैं। तो आलू हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं। ये देखिए, कोई स्पेसिफिक आलू नहीं लिया है, नॉर्मल जो भी आपके पास आलू है, बस थोड़े छोटे साइज़ का हो, इस बात का ध्यान रखें। तो यहाँ पे हमारे आलू जो है फ्राई हो गए हैं। आप देख सकते हैं इन पे कितना अच्छा क्रस्ट आ गया है। तो आप इन्हें निकाल दें। हल्का सा आलू को अगर आप बॉईल करके यूज़ करेंगे इस रेसिपी के लिए तो आपकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनेगी। लेकिन बहुत से लोग कच्चा भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आप वैसे करना चाहते हैं तो वैसे भी कर सकते हैं। आलू फ्राई होने के बाद यहाँ पे एक जार ले लेते हैं बड़ा सा और इसमें दही डाल देते हैं। डेढ़ कप हमें यहाँ पे फ्रेश दही इस्तेमाल करनी है। दही आपकी ज़्यादा खट्टी ना हो और गाढ़ी हो। दही के साथ ही हम ये काजू डाल देते हैं। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं, हमने ये काजू डाल दिए हैं और ये लाल मिर्ची भी डाल देते हैं। तो पानी इसका निकाल दें और उसके बाद ये लाल मिर्ची भी डाल देंगे और इसे हमें पीस लेना है, एकदम स्मूथ पेस्ट बना लेना है। तो इन सारी चीज़ों को आपस में पीस लेते हैं, ब्लेंड कर लेंगे। और ये देखिए हमारा एकदम स्मूथ सा पेस्ट रेडी हो गया है, जो इस रेसिपी की मेन जान है। तो बस आपका जब पेस्ट रेडी हो जाएगा, आलू भी फ्राई हो जाएंगे, तो फाइनल प्रोसेस में चलते हैं, ज़्यादा कुछ अब नहीं करना है। तो तेल यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो रहा है तो हम पहले तेल को कम कर देते हैं। अगर आपका भी तेल ज़्यादा हो रहा है तो कम कर सकते हैं आप इसे।
बहुत ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद हमें अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ी सी दालचीनी, एक इलायची डाल देते हैं हरी वाली, साथ ही में डाल देते हैं काली मिर्च, ज़्यादा नहीं डालें, थोड़ी सी डालें। और यहाँ पे जावित्री डाल देते हैं, तो थोड़ी सी मैंने जावित्री डाल दी है। बहुत थोड़े थोड़े गरम मसाले डाल दें आप यहाँ पे, यानी खड़े मसाले। साथ ही में मैंने दो से तीन यहाँ पे लौंग डाल दी है, जीरा डाल देंगे। मैंने यहाँ पे शाही जीरा इस्तेमाल किया है, आप नॉर्मल जीरा भी ले सकते हैं। साथ ही में ज़रा सी हींग डाल देते हैं इसमें और इन सारी चीज़ों को हल्का सा फ्राई हो जाने देंगे। dum aloo में, यानी जो ऑथेंटिकली kashmiri dum aloo होते हैं ना, उनमें प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक कुछ भी नहीं जाता है। बहुत ही सिंपल बनते हैं और बहुत मज़ेदार। तो थोड़ी सी मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया है और ये कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है। आप चाहें तो नॉर्मल रेड चिली डाल सकते हैं। और हल्का सा इसे भुन भुनने के बाद में आपको ये पेस्ट डाल देना है जो हमने रेडी करके रखा है, दही, काजू और मिर्च का। और इसे कंटिन्यूस चला लें आप। तो पहले आप चाहें तो गैस को बंद कर दें और उसके बाद ही दही वाला पेस्ट डालें ताकि टेम्परेचर थोड़ा डाउन हो जाए और दही आपकी बिल्कुल ना फटे। आप इसे कंटिन्यूस चला लें ताकि दही बिल्कुल ना फटे और इसे चलाते रहें अच्छे से। नमक नहीं डालें इस स्टेज पे। आपको इसे अच्छे से भून देना है ताकि ये जो मसाला है अच्छे से पक जाए, भुन जाए इसमें। आप इसे लगातार चलाते रहेंगे हाई फ्लेम करके तो आप देखेंगे ये धीरे धीरे ऑयल छोड़ने लगा है। आपको लगातार चलाते रहना है ताकि मसाला बेस में ना चिपके और ये फटाफट से भुन जाए। ये देखिए हमारा मसाला जो है धीरे धीरे भुनने लगा है। अब इसने प्रॉपर ऑयल छोड़ दिया है। ये देखिए मसाला अच्छे से भुन गया है। ये देखिए कलर भी इसका एकदम परफेक्ट आ गया है। तो इसमें आपको ना तो कोई प्याज डालनी है, ना टमाटर डालना है, कुछ भी नहीं डालना है। तो बस यही मेन इसकी ग्रेवी होती है। इसी से क्रीमी टेक्सचर आता है काजू की वजह से। अब आपको यहाँ पे फ्राई किए हुए आलू डाल देने हैं। तो सारे हमने इसमें आलू डाल दिए हैं और इसको पहले हम चला देते हैं। अब देखिए जैसे ही मैं चलाऊंगी कितनी प्यारी सी इस पर लेयर आएगी, एकदम थिक सी, एकदम गाढ़ी सी। तो यही तो kashmiri dum aloo की पहचान होती है। अब आपको इसमें पानी डाल देना है। मैंने यहाँ पे डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल किया है। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन हमें सेमी थिक ही रखनी है ग्रेवी। अब आपको नमक डाल देना है स्वाद के हिसाब से और इसे मिला देना है। kashmiri dum aloo वैसे तो बहुत टाइम तक पकते हैं, मतलब पकते अच्छे से हैं वो, लेकिन हम यहाँ पे एकदम क्विक बना रहे हैं तो आपको सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए ही इसे पका लेना है। तो इसको ढक्कन लगा के पंद्रह मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पे छोड़ें। तो अच्छे से इसे धीमी आंच पे पक जाने देंगे। अगर आप चाहते हैं बहुत देर तक पकाना है इसे तो पानी ज़्यादा डाल के आप बहुत देर तक भी पका सकते हैं। आपके आलू बिल्कुल नहीं टूटेंगे क्योंकि ये फ्राई किए हुए आलू हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे kashmiri dum aloo एकदम तैयार हो गए हैं। ये देखिए आप इनका टेक्सचर देखिए, क्रीमी टेक्सचर आ गया है इस ग्रेवी का और ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है वो भी ऐसे ही रखनी है आपको। ये देखिए हल्की सी गाढ़ी ग्रेवी रखें और आलू पे इतनी अच्छी सी लेयर आ गई है क्रीमी सी। हमारे kashmiri dum aloo बिल्कुल तैयार हो गए हैं। आप इन्हें सर्व करें। ये kashmiri dum aloo आपको खाने में एकदम डिफरेंट लगेंगे अगर आप फर्स्ट टाइम भी ट्राई करेंगे तो। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको आज की ये kashmiri dum aloo की रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।